नमस्कार दोस्तों, कैसे हैं आप सब? दोस्तों, पिछले एपिसोड में हमने जाना था कि हिंदू पर्सनल लॉ का आधारभूत ढांचा किस बुनियाद पर टिका है, हिंदू लॉ और हिंदू विवाह अधिनियम के वो कौन सी आधारभूत बातें थी जिनको आधार मानकर हिंदू पर्सनल लॉ का निर्माण किया गया है। आज हम डिटेल में बात करेंगे हिंदू विवाह अधिनियम 1955 यानी Hindu Marriage Act 1955 के बारे में। पुराने समय से आज तक महिला और पुरुष के संबंधों में शादी को सबसे योग्य और यूजफुल प्रैक्टिस या प्रथा माना गया है। आज भी एक महिला और पुरुष के रिलेशन को लेकर सबसे ज्यादा सार्थक या मीनिंगफुल रिलेशन की अगर हम बात करें तो उसको शादी ही माना गया है। अगर हम प्राचीन हिंदू विधि की बात करें तो शादी को एक संस्कार माना गया है जो कि हिंदुओं के 16 संस्कारों में से एक बेहद महत्वपूर्ण संस्कार है। धर्म के अनुसार मोक्ष प्राप्त करने के लिए संतान पैदा करना जरूरी है, जिसके लिए शादी का होना भी कंपलसरी है, जरूरी है। हिंदू लॉ में पुत्र को रतन के बराबर माना गया है। पुत्र का अर्थ है नर्क से रक्षा करने वाला बताया गया है, जो हमारे धर्म में बताया गया है वो, क्योंकि पुत्र श्राद्ध करके अपने कर्मों से पिता की आत्मा को नर्क से मुक्ति प्रदान करवाता है। इसलिए कहा गया है कि पुत्रहीन की गति या मुक्ति नहीं होती है। धार्मिक अनुष्ठानों के लिए पत्नी जरूरी है, वंश को चलाने के लिए बेटा जरूरी है, इसलिए धर्म के अनुसार शादी का होना मोक्ष पाने के लिए बेहद जरूरी माना गया है। हिंदू आइडियोलॉजी में शादी की इंपॉर्टेंस व्यक्ति का मोरल कैरेक्टर मजबूत करने के लिए भी माना गया है। अगर हम दूसरे धर्मों की बात करें तो वो शादी को एक महिला और एक पुरुष के बीच का एक कॉन्ट्रैक्ट माना जाता है। वहां पर कॉन्ट्रैक्ट होने के बाद या पहले कुछ रिलीजियस फॉर्मेलिटीज की जाती हैं और तकरीबन सभी धर्मों में सफलता और संपन्नता के लिए ईश्वर का आशीर्वाद लिया जाता है। केवल हिंदू धर्म में शादी को एक पवित्र संस्कार माना गया है। वेदों में भी विवाह की महत्ता का वर्णन किया गया है, जिसमें हिंदू विवाह को एक अनिवार्य संस्कार की तरह बताया गया है। हिंदुओं में शादी का बंधन केवल इस धरती तक ही सीमित नहीं है, बल्कि इसका संबंध परलोक तक बताया गया है, जो कि जन्म जन्मांतर का संबंध है। और इसी धारणा के तहत ये माना जाता है कि पति पत्नी के संबंध परलोक तक भी अटूट रहते हैं। जैसा कि हमने जाना कि प्राचीन हिंदू समाज शास्त्रियों ने विवाह को एक संस्कार का विषय माना था और हिंदू विवाह अधिनियम की धारा 7 इस बात को फलीभूत भी करती है।
लेकिन इसके साथ ही अधिनियम में धारा तेरह जोड़कर विवाह के इस संस्कारी रूप को नष्ट भी किया गया है। अधिनियम की धारा तेरह तलाक से संबंधित है, जबकि पुराने समय से ही हिंदू विवाह में तलाक जैसी कोई व्यवस्था नहीं है, कोई अवधारणा नहीं है। बावजूद इसके अधिकांश हिंदू शादी के लिए धार्मिक अनुष्ठानों को ही जरूरी मानते हैं। हिंदू विवाह अधिनियम के लागू हो जाने के बाद हम ये कह सकते हैं कि आज के समय की हिंदुओं में होने वाली शादियां ना तो पूर्ण संस्कार हैं और ना ही एक कॉन्ट्रैक्ट है, बल्कि ये संस्कार और कॉन्ट्रैक्ट दोनों की एक मिक्स्ड फॉर्म है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 का सेक्शन 5, 11 और सेक्शन 12 यानी कि एक वैलिड शादी के लिए जरूरी शर्तें, शून्य शादी और शून्य करणीय या वॉइडेबल मैरिज, यही दर्शाते हैं कि शादी एक कॉन्ट्रैक्ट है, संस्कार नहीं है, क्योंकि ये कॉन्ट्रैक्ट की तरह इर्रेगुलर या इलीगल हो सकती है और इन्हीं आधारों पर शून्य और शून्य करणीय हो सकती है, वॉइड या वॉइडेबल हो सकती है। सेक्शन 13 के अनुसार लीगल मैरिज का विच्छेद या उसको डिसॉल्व भी किया जा सकता है। दोनों पक्षों में संतान पैदा हुई है, फिर भी एक पक्ष के द्वारा कोई वैवाहिक रोग उत्पन्न हो जाने पर इस शादी को तोड़ा जा सकता है, तलाक लिया जा सकता है। आज के समय की बात करें तो हिंदू शादी का जो नेचर बताया गया है वो तकरीबन नष्ट कर दिया गया है, लेकिन फिर भी हिंदू विवाह कुछ हद तक संस्कार ही माना गया है। इसलिए ये कहा जा सकता है कि हिंदू विवाह भले ही किसी कॉन्ट्रैक्ट की तरह हो, लेकिन फिर भी इसमें कुछ गुण संस्कार के हैं जो प्राचीन हिंदू विवाह की तरह हैं। वो बात अलग है कि समय के अनुरूप हिंदू विवाह के स्वरूप को बदलना पड़ रहा है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत हिंदुओं में बहुपत्नी या पॉलीगैमी को इलीगल माना गया है, लेकिन शास्त्रीय विधि के अधीन हिंदू लॉ में पुरुष के लिए एक से अधिक पत्नी रखने की अनुमति थी और एक से अधिक ही नहीं बल्कि कितनी भी पत्नियां एक साथ हो सकती थी। बहुत पहले से बहुपत्नी प्रथा हिंदुओं में प्रचलित थी, लेकिन हिंदू विवाह अधिनियम लागू होने के बाद ये प्रथा तकरीबन पूरी तरह से खत्म हो चुकी है। पुराने समय में हिंदू विवाह एक अटूट और अमोघ बंधन माना जाता था और विवाह विच्छेद या तलाक जैसी कल्पना भी हिंदू विवाह में कहीं एग्जिस्ट नहीं करती थी। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 के तहत ही हिंदू धर्म में एक विधवा स्त्री को पुनर्विवाह करने की मान्यता दी गई है, लेकिन पुरानी शास्त्रीय विधि के अनुसार अगर शास्त्रों की पुरानी धार्मिक विधियों को माने तो उसमें विधवा महिला को पुनर्विवाह करने की इजाजत नहीं थी। विवाह की प्रकृति चाहे कोई भी हो, चाहे उसे संस्कार माना जाए या उसे एक कॉन्ट्रैक्ट माना जाए, अनुबंध माना जाए, कुछ भी समझ लो, लेकिन ये पति पत्नी के बीच एक स्टेटस स्टेब्लिश करता है। शादी के बाद ही महिला और पुरुष को पति पत्नी का दर्जा मिलता है। तकरीबन सभी लीगल सिस्टम में वैलिड शादी के लिए दो शर्तों का होना निर्धारित किया गया है, मैंडेटरी है, कंपलसरी है इन शर्तों का होना। पहली है शादी करने की एबिलिटी होना और मैरिटल रिचुअल्स या वैवाहिक अनुष्ठानों का संपन्न होना। हिंदुओं ने विवाह की इस संस्था को आदर्श बनाकर इसको शालीनता और भव्यता प्रदान की है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में साफ-साफ कहा गया है कि जो क्लासिकल लॉ और सोशल कस्टम्स पुराने समय से चले आ रहे हैं, अगर वो इस एक्ट के प्रोविजंस को फॉलो नहीं करेंगे या इन प्रोविजंस का विरोध करेंगे तो ऐसे सभी क्लासिकल लॉ और सोशल कस्टम्स जो हैं वो इनइफेक्टिव या निष्प्रभावी हो जाएंगे। एक्ट के सेक्शन 4 के तहत ऐसी सभी विधियां, चाहे वो प्राचीन मूल पाठ की रूढ़ियां हों या फिर वो नियमों के रूप में हों, अगर वो अधिनियम के उपबंधों के प्रतिकूल हैं तो उन्हें निरसित कर दिया जाएगा। निरसित यानी रिपेल कर दिया जाएगा। ये एक्ट सभी एग्जिस्टिंग लॉ को डिफाइन करता है, लेकिन जिन सब्जेक्ट्स को इस एक्ट में एग्जेम्पशंस दी गई है, एग्जेम्प्ट किया गया है, उसमें भारतीय मूल पाठ की विधि लागू होगी, जैसे कि हिंदू विवाह को समाप्त करने का अधिकार, जुडिशल सेपरेशन, सपिंडों के मध्य विवाह, तलाक या स्पेशल मैरिज एक्ट 1954 के अंतर्गत हिंदुओं के मध्य हुआ विवाह। इन सभी में रूढ़ी और प्रथा को मान्यता दी गई है। उदाहरण के लिए यदि किसी समाज में किसी विशेष प्रथा से तलाक होता है तो वो वैलिड होगा, वैलिड माना जाएगा, उसके लिए किसी कोर्ट की डिक्री की आवश्यकता नहीं पड़ेगी। कई आदिवासी समाज में इस प्रकार का ट्रेडिशन होता है जहां पे उनकी जो प्रथा है उसके हिसाब से डिवोर्स कर दिया जाता है, तलाक कर दिया जाता है। हिंदू विवाह अधिनियम 1955 में शादी की कोई विशेष डेफिनेशन नहीं दी गई है। सेक्शन 7 में केवल ये कहा गया है कि विवाह का संपादन विवाह के दोनों पक्षकारों में से किसी एक की रीति रिवाज और कर्म कांड के अनुसार होना चाहिए। यदि वर हिंदू है और वधू जैन है तो विवाह दोनों में से किसी एक के रीति रिवाज के अनुसार होना चाहिए, लेकिन जहां ऐसे रीति रिवाजों के अनुसार विवाह की क्रियाओं में सप्तपदी भी शामिल है तो विवाह उस समय पूरा होगा और बंधनकारी होगा जब सातवां पग भी हो जाएगा। कानूनी भाषा में बड़ी ही कॉम्प्लिकेटेड डेफिनेशंस और एक्सप्लेनेशंस दी गई हैं जिनको आसान भाषा में भी बड़े ध्यान से समझना पड़ता है। ये एपिसोड मैं छोटे-छोटे बना रहा हूं ताकि आराम से समझा जा सके। कुछ समझ ना आए तो नीचे कमेंट करके जरूर बताइए, मैं पूरी कोशिश करूंगा जवाब देने की। आज की इस वीडियो में हमने आधा हिंदू विवाह अधिनियम 1955 कवर किया है। अगले वीडियो में हम बात करेंगे कि इस एक्ट के अंतर्गत हिंदू कौन है, ये एक्ट किन किन पर लागू होता है और कुछ बेहद जरूरी डेफिनेशंस के बारे में। इस वीडियो को यहीं विराम देते हैं और मिलते हैं अगले एपिसोड में। तब तक के लिए नमस्कार।